अजीब सी बात है कि jammu kashmir में हमेशा जो भी नेता थे वो बोलते थे कि रिगिंग हो रही है, यहाँ पे चुनाव को जो है तंत्र का इस्तेमाल करके कब्जा कर लिया गया है, गन का इस्तेमाल करके कब्जा कर लिया गया है। आज हम कह रहे हैं लोकतंत्र की जीत हुई है jammu kashmir में, और हरियाणा का उदाहरण देकर के कह रहे हैं कि यहाँ रिगिंग चल रही है।
पद्मजा जी, हरिशंकर परसाई जी कहा करते थे, आत्मविश्वास होता है धन का, बल का, ज्ञान का, लेकिन सबसे बड़ा और खतरनाक आत्मविश्वास होता है मूर्खता का।
दो चीजें बड़ी साफ है जी,
इस देश को नेताओं की बेईमानी और मूर्खता ने बहुत परेशान किया है। ये कब तक चलेगा भाई? जब मन किया तमाशा हो गया, लोकतंत्र खतरे में आ गया, संविधान खत्म हो गया, आज तो चुनाव ही नहीं हुआ, आज रिगिंग हो गई। कहां गई वो डेढ़ सौ डीएम की लिस्ट जो जयराम रमेश दे रहे थे? अमित शाह ने सुबह सुबह उठ के फोन किया था सबको, उन्होंने कहा था ना कि हम बताएंगे। लोकसभा चुनाव के समय किया गया और 19 भूल गया, 19 का भी मुझे याद है, एग्जिट पोल से लेकर एग्जैक्ट पोल के बीच में ऐसे ढेरों वीडियो फ्लडेड हो गया था सोशल मीडिया पे कि ये देखो ये निकला और वहां ईवीएम खराब करके और उसको फिर रिगिंग कर दी जा रही। बचना चाहिए इससे। देश का लोकतंत्र इस तरह से नेताओं की बार बार बेईमानी भरी बातों से ठगा सा महसूस करता है। लाइन में लग के, कतार में लग के, गर्मी में, सर्दी में, किसी भी समय में जनता जाकर वोट करती है और आप उसको हर बार कह देंगे कि अरे रिगिंग हो गई। भारत में रिगिंग अब नहीं होती है और ये दुनिया स्वीकार करती है, दुनिया भर के लोग स्वीकार करते हैं। भारत के लोगों को अच्छे से पता है कि हमने किसको वोट दिया है, इसीलिए वो भ्रम में नहीं आता, इसीलिए वो बेवजह भड़काने के बावजूद सड़कों पर नहीं आता।
और jammu kashmir में तो सुरेंद्र राजपूत जी सबसे बड़ी पार्टी थी पीडीपी 2014 में, आज पूरी तरीके से साफ हो गई है, फिर भी वो नहीं कह रही कि यहां कोई रिगिंग हुई है। वो कह रहे हैं हम स्वीकार करते हैं, हम स्वागत करते हैं नतीजों का।
दो चीजें बड़ी साफ है पद्मजा, थोड़ा समय दीजिएगा चूंकि मुझे हर्षवर्धन जी और सुधांशु जी की भी बात का जवाब देना और पहले मैं आपकी बात का जवाब दे देता हूं। पहली चीज तो बहुत स्पष्ट जान लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस जिस का भी साथ लिया या दिया वो खत्म। वहां पर चौदह में पीडीपी का साथ लिया और दिया था, पीडीपी खत्म। हरियाणा में जेजेपी का साथ लिया था, दिया था, ये खत्म। आपका अकाली दल का साथ लिया था, दिया था, वो खत्म। आज की डेट में कई जगहों पर और अन्य दलों का जहां पर भी इन्होंने साथ लिया या दिया, उन सबको या तो तोड़ा या खत्म हो गए। तो एक चीज तो तय है कि भारतीय जनता पार्टी जिस क्षेत्रीय दल को हाथ लगा लगा लेती है वो खत्म। जेजेपी इसका अभी लेटेस्ट उदाहरण है। पहले मैं आपको बताऊं कि सुधांशु जी, क्योंकि आपने बड़ी बात तो भाई संस्कृत में बोलते हैं, बड़ी बड़ी बातें बोलते हैं, हम लोग उस तरीके से नहीं बोल पाते। आपने कहा सीसीटीवी, आपने कहा वोटर आईडी, आपने कहा ईवीएम, तो महोदय इन सारी चीजों को लाने वाली कांग्रेस और आप ही के लोग और आपके आडवाणी जी इनका विरोध करते थे। तो आप जो भी कहना है आडवाणी जी को कहिए, हमने कभी विरोध नहीं किया। हमने आज भी, हम अगर आप बात कह रहे हैं, हमने चुनाव के दिन वोटिंग का कोई वोट नहीं किया, लेकिन हां अगर तीन जिलों में लगातार ईवीएम मशीनें 99 परसेंट चार्ज दिखाई देंगी तो और जहाँ पर 60 और 70 परसेंट चार्ज ईवीएम मशीनें दिखाई दे रही हैं, वहाँ पे 60 से 70 परसेंट सीटें भारतीय जनता पार्टी नहीं, कांग्रेस जीत रही है। और जहाँ जहाँ निन्यानवे परसेंट ईवीएम मशीनें चार्ज दिखाई दे रही हैं, हम ईवीएम मशीन की वोटिंग पर कोई सवाल नहीं उठा रहे, जहाँ पर यह चार्ज निन्यानवे परसेंट बारह बारह घंटे के बाद अगर दिखाई दे रही हैं तो हमारे सवाल का जवाब देने की जगह आप इन सवालों को अगर मजाक में उड़ाना चाहते हैं तो यह आपकी इच्छा, कानून नहीं उड़ाने देगा आपको मजाक। निश्चित तौर पर जानिए, आप भी फंसेंगे, चुनाव आयोग भी फंसेगा। और एक बात हर्षवर्धन जी ने कही, ये तो बात सच है अपने आप में हर्षवर्धन जी, जिस जिस प्रकार के भी मूर्ख हों, सबका आत्मविश्वास सबसे बड़ा होता है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं। वो चाहे नेता मूर्ख हो, चाहे पत्रकार मूर्ख हो, चाहे मुझ जैसा प्रवक्ता हो और चाहे सुधांशु जैसा वो हो, कोई भी हो, वो सारे के सारे जितने महामूर्ख होते हैं उनका आत्मविश्वास सबसे ऊपर होता है। कब तक आप इस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को डिफेंड करते रहेंगे? भरोसा रखिए इस बात का कि बहुदलीय लोकतंत्र के लिए मैं फिर से कहता हूं, चिंगारी का खेल बुरा होता है। अगर भारतीय जनता पार्टी कोई गलत काम कर रही है तो उसका आप विरोध करना आपका नैतिक कर्तव्य भी है, दायित्व भी है। उस विरोध पर आइए, खाम खा की वो जिसको कहते हैं कि हर चीज के लिए आप कांग्रेस पार्टी को, हर चीज के लिए आप विपक्षी दलों को जो आप करा देते हैं ना हर्षवर्धन जी, एक दिन निश्चित जी जी
ठीक है, छोटा सा सवाल, छोटा सा सवाल सर, फिर तो पीडीपी भी सही होगी ना अगर वो कहेगी हम 28 पर थे, तीन पर आ गए, हमारी सीटें कांग्रेस एनसी ने चुरा ली रिगिंग करके, कई सीटें थी जो वो जीते हुए थे, अब आप आ गए हैं, एनसी जीत चुकी है, पर वो नहीं कह रहे हैं।
बिल्कुल कह सकते, अगर हाँ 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 अगर अगर वो वो सुनिए सुनिए अगर वो इस इस बात का सवाल करेंगे तो हम पूरी जिम्मेवारी के साथ उनका मजाक नहीं उड़ाएँगे, हम उनको राजनीतिक जवाब देंगे।
ठीक है,
हम ऐसा नहीं, हम उनको आंकड़ों के साथ, तथ्यों के साथ बताएँगे कि बहन जी, बहन जी, भारतीय जनता पार्टी का साथ लेना आपके लिए जहर हो गया।
एक एक लाइन बोलने दो।
ठीक
अगर आप भारतीय जनता पार्टी का साथ नहीं लेती तो आपकी यह स्थिति नहीं होती। ये हम उनको बाकायदा पूरी सहजता से समझाएँगे और बताएँगे। हम लोग उनको मूर्ख नहीं कहेंगे।
ठीक है, सुधांशु जी जवाब देंगे।
हरिशंकर प्रसाई का कोट लेकर के, जैसे हर्षवर्धन जी सारे के सारे विपक्षियों को मूर्ख कह रहे हैं।
ठीक है, सुधांशु त्रिवेदी जी।
देखिए, मैं बताना चाहता हूँ सुरेंद्र राजपूत जी की बात में थोड़ा क्लैरिफिकेशन कर दूँ। महोदय, हमारे साथ जो रहा वो खत्म नहीं हुआ, जिसने हमको छोड़ा वो खत्म हो गए। पीडीपी ने हमारा साथ छोड़ा, क्या हुआ हर्ष? अकाली दल ने हमारा साथ छोड़ा, हमने नहीं छोड़ा था, उसका क्या हर्ष हुआ?
पीडीपी को आपने छोड़ा था, आपने छोड़ा था,
शिवसेना ने हमारा साथ छोड़ा, उसका क्या हर्ष हुआ देख लीजिए। महोदय, हमने, हाँ, हमने नहीं छोड़ा, हमने किसी को नहीं छोड़ा, हमने शिवसेना हमको छोड़ के गई थी। शिवसेना कहाँ पहुँच गई?
पीडीपी को आपने छोड़ा, पीडीपी को आपने छोड़ा, शिवसेना के साथ धोखा आपने किया, नीतीश कुमार को आपने छोड़ा।
आज इस लोकसभा चुनाव में वो तीसरे नंबर की पार्टी हो गई, कहाँ महाविकास अघाड़ी में नंबर वन की पार्टी थी। सर अपने अपने टर्न पे बोलिए, सर अपने अपने टर्न पे बोलिए, प्लीज प्लीज अपने टर्न पे बोलिए। आज जेडीएस हमारे साथ है, 2008 में जेडीएस ने हमको छोड़ा था। सारी हकीकत देख लीजिए उत्तर से दक्षिण तक। हां, मगर कांग्रेस ने देखिए इस कार्यक्रम में एक बात महत्वपूर्ण आपको ध्यान देनी चाहिए।
पीडीपी पर आइए ना, जेजेपी पर आइए, पीडीपी जेजेपी पर बताइए ना।
हाँ बिल्कुल आ रहा हूं। इस चुनावों ने एक बड़ा अच्छा संकेत दिया है। सर अपने आप बोल रहे थे मैंने कोई डिस्टर्ब नहीं किया, इसमें क्या जरूरत है इतना सहज होने की। अब मैं एक और फैक्ट बता देना चाहता हूं।
सर मैंने सिर्फ आपको आपको मैंने सर सिर्फ वो किया, आप।
इन्होंने कहा सब कांग्रेस लाई, सारे दर्शक जाके चेक करें, ईवीएम पे पहला चुनाव। सर आप अपने अपने टर्न पे बोलिए, क्यों दो ही लोग हैं तो क्या जरूरत है एक दूसरे में बोलने की, आप, आप अपने टर्न पे मेरी बात की धज्जी उड़ा दीजिएगा।
पर सुधांशु जी, सुधांशु जी नहीं, पीडीपी।
इन्होंने फैक्ट कहा कि सब कुछ कांग्रेस लाई। मैं याद दिलाना चाहता हूं ईवीएम पे देश का पहला चुनाव 2004 में हुआ। 2004 में किसकी सरकार थी? अटल बिहारी वाजपेयी की। आइए साहब, उसके बाद ईवीएम पे जब सवाल उठने शुरू हुए तो वीवीपैट आया। वीवीपैट की कंपलसरी काउंटिंग में पहला चुनाव कब हुआ? 2019 में। 2019 में किसकी सरकार थी? नरेंद्र मोदी जी की सरकार। अब आइए, वोटर आईडी कार्ड आया उन्नीस सौ तिरानबे चौरानबे में, जब पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी और टीएन शेषन ने जब कहा तो नरसिम्हा राव सरकार ने पूरी कोशिश की और एक ही चुनाव आयुक्त होता था, तीन चुनाव आयुक्त बनाए और कहा मेजॉरिटी से डिसीजन होगा। तब याद है कृष्णमूर्ति और वो गिल दोनों बनाए गए थे उस समय। तो पूरा सर से लेके पांव तक जोर लगा दिया कि वो व्यवस्थित न होने पाए और आपके वो सारे लोग जो जो बदनाम रहे चुनावी हिंसा के लिए, लालू प्रसाद यादव जी की पार्टी बिहार में, मुलायम सिंह जी की पार्टी उत्तर प्रदेश में और आज ममता बनर्जी जी की पार्टी बंगाल में, वो सब आपके साथी रहे। और जहां जहां चुनाव एकदम स्मूथ होते चले गए, यूपी बिहार में उसके बाद आपका सूपड़ा साफ हो गया जब से वो रिगिंग और गोलियां चलना। अरे मैं दर्शकों को याद दिलाना चाहता हूं, लोग भूल गए, 1991 का इलेक्शन राजीव गांधी जी का आखिरी इलेक्शन था, गोलियां चली थी साहब। संजय सिंह जो हमारी पार्टी में इनके गोली लगी थी, 22-23 लोग चार्जशीट हुए थे, सीधे गोलियां, बूथ कैप्चरिंग राजीव गांधी जी के जमाने में, और चंद्रशेखर जी की सरकार राजीव गांधी के समर्थन से उस समय में थी। इसलिए मैं कहना चाहता हूं महोदय, जब कोई बात करे तो बिल्कुल सामान्य सहज रूप से जो फैक्ट है उसको बोलिए, ईमानदारी से स्वीकार करिए कि अब जब चुनावी प्रक्रिया स्पष्ट और पारदर्शी हो गई है, कोई जरूरत नहीं है किसी पे अन्यथा के आरोप प्रत्यारोप लगाने की।
ठीक है, और
मुझे लगता है कांग्रेस इससे बचे तो ज्यादा बेहतर होगा।
और जो भी तथ्य हैं, जो भी प्रमाण हैं, वो आप पुलिस के सामने, कोर्ट के सामने, ईसी के सामने रखिए, उसका फैसला हम यहां पर कर नहीं सकते। जो तथ्य हमारे सामने हैं, जो आंकड़े अभी सामने आ रहे हैं, वो हमें क्या बता रहे हैं, ये हम दर्शकों को जरूर बता सकते हैं।